प्यारे बच्चों, आज हम संधि का दूसरा भेद व्यंजन संधि के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, संधि के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं, जिसमें से पहला भेद स्वर संधि हम पढ़ चुके हैं। दूसरा भेद है बच्चों व्यंजन संधि और तीसरा भेद है विसर्ग संधि। मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं, जिसमें से स्वर संधि में क्या था बच्चों कि स्वर के बाद स्वर आने पर, यानी स्वर के साथ स्वर आने पर उसमें जो मेल होता है उसे स्वर संधि कहा जाता है। अब है बच्चों व्यंजन संधि। नाम से आपको याद रखना है उसकी परिभाषा, उसके अर्थ को। स्वर संधि में क्या था? स्वर के बाद स्वर, इसलिए नाम स्वर संधि था। अब व्यंजन संधि में क्या है बच्चों? व्यंजन के साथ स्वर अथवा व्यंजन के मिलने को व्यंजन संधि कहते हैं। यानी पहले शब्द का आखिरी अक्षर बच्चों व्यंजन होगा और बाद वाले शब्द का पहला अक्षर स्वर अथवा व्यंजन में से कोई भी हो सकता है, लेकिन पहले शब्द का आखिरी अक्षर हमेशा व्यंजन होता है, तो उसे व्यंजन संधि कहा जाता है। उदाहरण के लिए बच्चों दिक प्लस गज, दिक में देख सकते हैं आखिरी अक्षर क्या है? क, एक व्यंजन है। बाद वाला शब्द है गज, उसका पहला अक्षर ग एक व्यंजन है, तो व्यंजन का व्यंजन के साथ मेल है तो दिग्गज बन गया। दूसरा उदाहरण है दिक प्लस अंबर, तो व्यंजन का स्वर के साथ मेल है, क और ए मिलके दिगंबर। तो इस तरह से बच्चों व्यंजन संधि में व्यंजन के साथ स्वर का भी मेल हो सकता है या फिर व्यंजन का भी मेल हो सकता है। जबकि बच्चों स्वर संधि में क्या था कि स्वर के बाद हमेशा स्वर ही आता है, तो वहां पर स्वर संधि होती है। लेकिन व्यंजन संधि में व्यंजन के साथ स्वर भी आ सकता है और व्यंजन भी आ सकता है। तो आपको आज व्यंजन संधि के सभी उदाहरण याद करने हैं। जगत प्लस नाथ जगन्नाथ, उत प्लस जवल उज्ज्वल। उज्ज्वल में ध्यान देना बच्चों, दोनों जय आधे होते हैं। उत प्लस हार उद्धार, तत् प्लस लीन तल्लीन।
सम प्लस बोधन संबोधन। इनको आप दो तीन बार बच्चों रिवाइज करोगे तो आपको ये याद हो जाएंगे। स्वर संधि के तो हमने पांच भेद उनके नियमों के साथ समझे थे, उनके उदाहरण याद किए थे, लेकिन व्यंजन संधि के बच्चों आपको ये उदाहरण याद करने हैं, क्योंकि इसके नियम बहुत ज़्यादा हैं जो आप अगली क्लासेस में सीखोगे। यहाँ आपको केवल इनके परिभाषा व्यंजन संधि की और इसके उदाहरण याद करने हैं। जगत प्लस ईश जगदीश, उत प्लस घाटन उद्घाटन, सत प्लस चरित्र सचरित्र, उत प्लस लास उल्लास, आ प्लस छादन आच्छादन, उत प्लस योग उद्योग, सम प्लस कल्प संकल्प। तो आपको ये सभी उदाहरण आज याद कर लेने हैं। नेक्स्ट टाइम हम पढ़ेंगे विसर्ग संधि के बारे में। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।